Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number 108 for class ninth. विषय हिंदी है और ये worksheet आपके लिए थर्टीएथ ऑफ मार्च 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है प्यारे बच्चों, उसमें हम अनुच्छेद जो है उसका अभ्यास करेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रकों में आपने रचनात्मक लेखन का अभ्यास किया। इन कार्यपत्रकों के माध्यम से हम परीक्षा की दृष्टि से रचनात्मक लेखन का बेहतर अभ्यास करते हैं। अभ्यास की इसी कड़ी में आज हम अनुच्छेद लेखन का अभ्यास करेंगे। तो आज हम किसका अभ्यास करेंगे? अनुच्छेद लेखन का। निम्नलिखित विषयों पर दिए गए संकेत बिंदु के आधार पर लगभग 150 शब्दों में आपको क्या लिखना है? 150 शब्दों में आपको अनुच्छेद लिखना है। तो पहला अनुच्छेद जो दिया गया है वो सोशल मीडिया के ऊपर दिया गया है, जिसमें आप भूमिका, सोशल मीडिया का महत्व, सोशल मीडिया से लाभ, हानि, उपसंहार, इसमें इस तरह से लिखना है। और सभी बच्चे जानते हैं कि अनुच्छेद जो है वो निबंध का एक छोटा रूप होता है, जिसमें हम जो मेन पॉइंट्स होते हैं वो सभी उसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं कम शब्दों में। हमारा दूसरा जो आप लिखोगे हमारा स्वास्थ्य, जिसमें भूमिका, अच्छे स्वास्थ्य का आशय, स्वस्थ रहने का महत्व और उपसंहार, ये जो है आप जो है इसमें लिखोगे। सो आइए वन बाय वन दोनों ही टास्क को हम करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे सोशल मीडिया। सोशल मीडिया मूल रूप से कंप्यूटर या मोबाइल या फिर फ़ोन आदि जैसे संचार साधनों से संबंधित है। इसके द्वारा हम सूचनाओं का एक दूसरे के साथ आदान प्रदान करते हैं। ऐसे कई वेबसाइट ऐप्स हैं जो सूचनाओं के आदान प्रदान को संभव बनाते हैं। सोशल मीडिया अब संचार का सबसे बड़ा माध्यम बन रहा है, जो तेज़ी से लोकप्रिय हो रहा है। सोशल मीडिया आपको सूचना, विचार, समाचार आदि को एक दूसरे के साथ साझा करने में सक्षम बनाता है। पिछले कुछ वर्षों में सोशल मीडिया का उपयोग बहुत अधिक जो है सोशल मीडिया के उपयोग में बहुत अधिक वृद्धि हुई है। मैं लिख देंगे बीच में। इसने लाखों करोड़ों उपयोगकर्ताओं को एक दूसरे से जोड़ दिया। सोशल मीडिया का महत्व आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इसके माध्यम से हम एक बटन दबाकर किसी भी चीज़ के बारे में सकारात्मक तथा नकारात्मक दोनों प्रकार की सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं। सोशल मीडिया एक बहुत ही प्रभावपूर्ण साधन है, जिसका प्रभाव हर व्यक्ति पर पड़ा है। वर्तमान में सोशल मीडिया के बिना हम अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। तो ये आंसर आप इसमें लिख देंगे सोशल मीडिया के बारे में। नेक्स्ट देखिए, सेकंड है हमारा स्वास्थ्य। तो इसके बारे में हम अनुच्छेद लिखेंगे। आम कहावत है कि स्वास्थ्य ही धन है का अर्थ बहुत ही साधारण और सरल है। इसका अर्थ है कि हमारा अच्छा स्वास्थ्य ही हमारी वास्तविक दौलत है, जो हमें अच्छा स्वास्थ्य और मन देता है।
और हमें जीवन की सभी चुनौतियों का सामना करने के लिए सक्षम बनाता है। अच्छा स्वास्थ्य अच्छे शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। मैं इस कहावत से, मैं इस कहावत से पूरी तरह से सहमत हूँ कि स्वास्थ्य ही वास्तविक धन है, क्योंकि यह सभी पहलुओं पर हमारी मदद करता है। अच्छा स्वास्थ्य हमें मानसिक और शारीरिक मधुमेह को बचाने के साथ ही अन्य चिकित्सीय परिस्थितियों से, जिनमें कैंसर, मधुमेह, हृदय रोग, घातक बीमारियां आदि शामिल हैं, से बचाता है। एक शारीरिक और आंतरिक रूप से अस्वस्थ व्यक्ति को अपने पूरे जीवन भर में बहुत सी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। यहाँ तक कि उसे अपने नियमित आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए किसी और पर निर्भर रहना पड़ता है। यह स्थिति उस व्यक्ति के लिए बहुत ही शर्मनाक होती है जो इन सब का सामना कर रहा होता है। इसलिए अंत में सभी प्रकार से खुश रहने के लिए और अपने सभी कार्यों को स्वयं करने के लिए अपने स्वास्थ्य को बनाए रखना अच्छा होता है। यह सत्य है कि अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए हमें धन की आवश्यकता होती है और धन कमाने के लिए अच्छे स्वास्थ्य की। लेकिन यह भी सत्य है कि हमारा अच्छा स्वास्थ्य हर समय हमारी मदद करता है और हमें केवल धन कमाने के स्थान पर अपने जीवन में कुछ बेहतर करने के लिए प्रोत्साहित करता है। इस तरह के व्यस्त जीवन और प्रदूषित वातावरण में सभी के लिए अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखना और स्वस्थ जीवन जीना बहुत ही कठिन है। तो ये अनुच्छेद आप इसमें लिख देंगे। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की हिंदी की worksheet बच्चों, जिसमें हमने अनुच्छेद जो है उसकी प्रैक्टिस की सोशल मीडिया और स्वास्थ्य को लेकर। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, have a nice day.